हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आपका अपना चैनल Sahil Education Point में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करें क्लास टेंथ, आज का सब्जेक्ट है साइंस, जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है। दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करें क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, विद्युत जनित्र का सिद्धांत सहित कार्यविधि का सचित्र वर्णन करें। विद्युत जनित्र का सिद्धांत सहित कार्यविधि का सचित्र वर्णन करें। दूसरा क्वेश्चन है, हीरे का अपवर्तनांक दो दशमलव चार दो है। हीरे का अपवर्तनांक दो दशमलव चार दो है, इस कथन का क्या अभिप्राय है? तीसरा क्वेश्चन है, साफ चित्र द्वारा निकट दृष्टि दोष का वर्णन करें। साफ चित्र द्वारा निकट दृष्टि दोष का वर्णन करें। चौथा क्वेश्चन, ऐसे दो ऊर्जा स्रोतों के नाम लिखें जिन्हें आप नवीकरणीय मानते हैं। ऐसे दो ऊर्जा स्रोतों के नाम लिखें जिन्हें आप नवीकरणीय मानते हैं। पांचवा क्वेश्चन, ओजोन क्या है तथा वह किसी परितंत्र को किस प्रकार प्रभावित करती है? ओजोन क्या है तथा वह किसी परितंत्र को किस प्रकार प्रभावित करती है? छठा क्वेश्चन है, पर्यावरण मित्र बनाने के लिए आप अपनी आदतों में कौन-कौन से परिवर्तन ला सकते हैं? पर्यावरण मित्र बनाने के लिए आप अपनी आदतों में कौन-कौन से परिवर्तन ला सकते हैं? सातवां क्वेश्चन है, समांतर श्रेणी में संयोजित दो प्रतिरोधों का तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करें। समांतर श्रेणी में संयोजित दो प्रतिरोधों का तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करें। आठवां क्वेश्चन है, समजातीय श्रेणी क्या है, उदाहरण के साथ लिखें। समजातीय श्रेणी क्या है, उदाहरण के साथ लिखें। नौ नंबर का क्वेश्चन, अम्ल का जलीय विलयन क्यों विद्युत का चालन करता है? अम्ल का जलीय विलयन क्यों विद्युत का चालन करता है? दसवां क्वेश्चन, जिंक को आयरन जिंक को आयरन टू सल्फेट के विलयन में डालने से क्या होता है? होने वाली रासायनिक अभिक्रिया लिखें। जिंक को आयरन टू सल्फेट के विलयन में डालने से क्या होता है? होने वाली रासायनिक अभिक्रिया लिखें। ग्यारहवां क्वेश्चन है, कोई वस्तु सजीव है, इसका निर्धारण करने के लिए हम किस मापदंड का उपयोग करेंगे? कोई वस्तु सजीव है, इसका निर्धारण करने के लिए हम किस मापदंड का उपयोग करेंगे? बारहवां क्वेश्चन है, मनुष्यों में ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन कैसे होता है? मनुष्यों में ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन कैसे होता है? तेरहवां क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक कच्ची सामग्री पौधे कहाँ से प्राप्त करते हैं? प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक कच्ची सामग्री पौधे कहाँ से प्राप्त करते हैं? चौदहवां क्वेश्चन, नेफ्रॉन का स्वच्छ नामांकित चित्र बनावें। नेफ्रॉन का स्वच्छ नामांकित चित्र बनावें। पंद्रहवां क्वेश्चन, निम्नांकित कार्बनिक यौगिकों यौगिकों का संरचना सूत्र लिखें। निम्नांकित कार्बनिक यौगिकों का संरचना सूत्र लिखें। पहला क्वेश्चन, डाइक्लोरोमीथेन, डाइक्लोरोमीथेन। दूसरा नंबर है इथेन, तीसरा है इथानोइक अम्ल, चौथा है प्रोपेन, पांचवा है फॉर्मल्डिहाइड। पहला है डाइक्लोरोमीथेन, दूसरा है इथेन, तीसरा है इथानोइक अम्ल, चौथा है प्रोपेन, पांचवा है फॉर्मल्डिहाइड। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे कि जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।